नमस्कार, मैं निकिता कश्यप, स्वागत है आपका भारत न्यूज़ टीवी में। चलिए शुरुआत करते हैं आज की खबरों की। पश्चिम चंपारण जिले के प्रखंड मैनाटांड सिकटा में शुक्रवार को राज संपोषित हाई स्कूल के खेल मैदान के प्रखंड में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत की। जनसभा को संबोधित करते हुए बताया कि चंपारण की पावन धरती से जल जीवन हरियाली यात्रा की शुरुआत की, साथ ही 305 करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास व उद्घाटन किया। विभिन्न विभागों की ओर से लगाए गए स्टॉल का निरीक्षण किया। साथ ही मुख्यमंत्री ने बताया कि जब उन्होंने जनता की सेवा करने का मौका मिला उस समय बिजली की खपत 700 मेगावाट थी, आज 5500 है। हर घर के साथ हर किसान के खेत तक बिजली पहुंचाई जा रही है ताकि किसान कम लागत में अच्छी खेती कर सके। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जर्दा आम के पेड़ का वृक्षारोपण किया। साथ ही आपको बता दें, धन्यवाद ज्ञापन डीएम डॉक्टर नीलेश रामचंद्र देवरे ने किया। कार्यक्रम में deputy CM Sunil Kumar Modi, Anjani Kumar Singh, DIG Lallan Mohan Prasad, SP Jaikant, Dilip Verma, Vinay Bihari, Renu Devi, Bhagirathi Devi, Neha Nesar Saifi, Manjeet Kumar Verma, Khushi Malam सहित हजारों की संख्या में पुरुष महिला मौजूद रहे।
पथों के निर्माण से यहाँ के लोगों को आवागमन में सुविधा मिलेगी। फिर भगहा पाइप जलापूर्ति योजना और भवानीपुर शिकारपुर आरसीपी पथ, और इसी तरह से सिकटा और मैनाटांड़ प्रखंड की 58 योजनाओं का शिलान्यास किया जा रहा है, जिस पर 302 करोड़ 60 लाख रुपए की लागत आएगी। इसमें कौन कौन नई योजना है? भारत नेपाल की जो सीमा है, उस सीमा में जो सड़क बन रहा है उस परियोजना के अंतर्गत रुपौलिया भंगहा तथा भंगहा भूथा नदी पर कुल 57 किलोमीटर नदी तक 57 किलोमीटर सड़क निर्माण की दो योजना।
बिहार पश्चिम चंपारण बेतिया से ब्यूरो चीफ जय सिन्हा की रिपोर्ट। ये थी आज की ताज़ा खबर। देश और दुनिया की और ताज़ा खबरों के लिए बने रहिए भारत न्यूज़ टीवी के साथ। नमस्कार।